नमस्कार में नाजमा अबदी और आप देख रहे हैं नीज्टाइटी एक्सप्रेस और इस वक्त की बड़ी एहम ख़बर हम आपको दिखा रहे हैं आईए लेके चलते हैं हम आपको घटना इस्तर पर जासी में आज सुबहा प्रेमनगर पुलिस वा स्वार टीम को बड़ी सफलता हासिल हुए दोनों हे टीम ने देडरात मुटभेड के दोरान एक हत्यारोपी किरायदार को गिरफतार कर तीन दिन पहले प्रेमनगर थाना में बुज़ुर्ग महिला की हत्या के मामली का खुलास हत्यारोपी ने पुलिस से बचने के लिए पुलिस पर तमंचे से फायर कर भागने लगा पुलिस ने जवाब में फारिंग करते हुए दबोच लिए इस दोरान एक गोली उसके पैर में जा लगी पुलिस ने पकड़े गए बदमाश के कबजे से महिला की हत्या करके लूट तो किया उसने पुलिस टीम पर तमंचे से फायर कर दिया पुलिस टीम ने अपना बचाव करते हुए फायरिंग की जिसमें गोली बदमाश के पैर में जा लगी जिसमें वो घाल होके पुलिस ने उसे हिरासत में लेकर उपचार के लिए मेडिकल कॉलेज भिजवा दिया है पुलिस के मुताबिक मुटभेड में पकड़ा गया बदमार स्तुनील शर्मा है जिसने प्रेम नगर थाना शेत्र के पुलिया नमबर 9 रेल गंज में महिला की हत्या कर करीब 20 लाग रुपे की लूट पाट की थी पुलिस ने उसके कबजे से लूटा हुआ माल बरामत कर लिय पुलिस को बता दे कि लगबग चार दिवस पूर थाना प्रेम नगर में रातरी में एक बुजूर महिला की हत्या पिसूचना पुलिस को मिली थी पुलिस पत्काल घटने स्तर पे पहुंची सारी तीम में पहुंची थी उसमें हाला कि अपरादी ने काफी शातिर तरीके से बिना किसी वेरिफिकीशन के वहां पर कमरा ले लिया था और जो मरतका थी उसकी पुत्री का कहना था कि उनके किराएदारों ने उसके एक अत्रत्र करी पुलिस के सामने आए जांचपरताल होई उसमें एक महत्पूर क्ल्यू कर्चरे में पढ़ा हुआ एक डब्बा मिला उस डब्बे के मैदम से पुलिस अफरागियों तक पहुची इन्वेस्टिगेशन करी रात्री में हमें सुचना पराथ होई कि जो चार दिन पूर बुजुर्ग महिला के हत्या जिस वक्ति ने करिये वो हो सकता है कि हां आया हो तो पुलिस ने घेराबंदी करी रोक तोक करी पूस्ताज करी तो उसने फायर किया बदले में पुलिस ने भी फायर किया तो उस बजबाश को गोई लगी पूस्ताज को उसने ये बात बताई कि चार दिवस पूर उसने बुजुर्ग महिला की हत्या अपनी एक साथिन के साथ करी थी और वो माल चुपा कर आज इसे लेन झाल